हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। और दोस्तों, अगर आप अपने Instagram अकाउंट को प्राइवेट करना चाहते हैं, यानी आप अपने इंस्टाग्राम के पब्लिक अकाउंट को प्राइवेट करना चाहते हैं, तो कैसे आप कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं। दोस्तों, अगर आप इंस्टाग्राम पर इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं और आप नहीं चाहते हैं कि आपकी जो अकाउंट है, अकाउंट के फ़ोटोज़ है, वीडियोज़ है, रील्स है, वो आपके परमिशन के बिना कोई भी देख नहीं पाए, जिससे कि आप जिसको जिसका रिक्वेस्ट जो है एक्सेप्ट करेंगे वही आपके इंस्टाग्राम प्रोफाइल के फ़ोटोज़, वीडियोज़ या फिर रील्स को देख पाए, तो इसके लिए आप अपने अकाउंट को प्राइवेट कर सकते हैं, जिससे आप जिसका भी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करेंगे सिर्फ वही लोग आपके इंस्टाग्राम प्रोफाइल के रील्स, वीडियोज़ और फ़ोटोज़ को, पोस्ट को देख पाएंगे। तो कैसे आप अपने इंस्टाग्राम प्रोफाइल को पब्लिक से प्राइवेट करेंगे, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, हो सकेगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूं मोबाइल की स्क्रीन पर कि कैसे आप अपने इंस्टाग्राम प्रोफाइल को प्राइवेट कर प्राइवेट कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल के अंदर इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको उस अकाउंट को लॉगिन कर लेना है जिस अकाउंट को आप प्राइवेट करना चाहते हैं। ठीक ठीक है, तो यहाँ पर मैंने अपने जो अकाउंट है उसको लॉगिन कर रखा है। अकाउंट को लॉगिन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों नीचे आपको यहाँ पर आपको यहाँ पर आपका जो प्रोफाइल पिक्चर है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपका जो प्रोफाइल है वो खुलकर आ जाएगा। अब दोस्तों करना क्या है, आपको यहाँ पर आपको ऊपर की साइड आपका जो यहाँ पर तीन लाइन दिखाई दे रहा है ना, तो आपको इस तीन लाइन के ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर ये तीन लाइन दिखाई देगा, तो आपको इस तीन लाइन के ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इंस्टाग्राम की सभी सेटिंग्स देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अकाउंट प्राइवेसी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं मेरा अकाउंट अभी पब्लिक है, यानी कि कोई भी मेरी अकाउंट को चेक कर सकता है, फ़ोटोज़, वीडियोज़, पोस्ट, रील सब कुछ देख सकता है। तो अगर आप अपने इंस्टाग्राम प्रोफाइल को प्राइवेट करना चाहते हैं तो सिंपली आपको अकाउंट प्राइवेसी के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं प्राइवेट अकाउंट अभी बंद किया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको ये जो बंद दिखाई दे रहा है ना, तो आपको यहाँ पर इसे ऑन कर देना है। ऑन करने के लिए आपको इसके ऊपर एक बार टैप करना होगा। टैप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने स्विच टू प्राइवेट का ऑप्शन दिखाई देगा नीचे की तरफ। यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं, तो आपको स्विच टू प्राइवेट का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक है, इसके ऊपर क्लिक करते ही दोस्तों आपका जो अकाउंट है वो पब्लिक से प्राइवेट हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपके पोस्ट, फोटोज़, वीडियोज़, रील्स वही लोग देख पाएंगे जिसका आप फॉलोइंग रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करेंगे। ठीक है, तो इस प्रकार से आप अपने इंस्टाग्राम की प्रोफाइल को पब्लिक से प्राइवेट कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Good bye and take care.